तो दोस्तों आज की इस वीडियो में ना मैं ना अगेन ऑफ द गॉड के हमारा जो मेन लीडर है युनची उसके लेवल के ऊपर बात करूंगा और ये भी बात करूंगा कौन सा लेवल युनची कब अचीव करता है। तो दोस्तों पहला जो लेवल आता है उसका नाम है एलिमेंट्री प्रोफाउंड रिलम लेवल और इसका जो पहला लेवल है वो युनची तब अचीव करता है जब युनची ना हीरोटिक गॉड की प्रोफाउंड वेन्स लेता है, यानी वो जो ब्लड का कतरा होता है उसको लेता है। और उसकी थर्ड स्टेज पे तब जाता है जब ना वाटरफॉल के अंदर ना ट्रेनिंग करता है जैस्मीन के साथ। के बाद जो लेवल आता है उसका नाम है नीफेंट प्रोफाउंड रिलम लेवल और ये जो लेवल है ये युनची तब लेता है जब युनची ना हीरोटिक गॉड का फायर फीड लेता है। और जैसे युनची हीरोटिक गॉड की फायर फीड को अब्जॉर्ब करता है, जो युनची का जो लेवल होता है ना वो उसी वक्त नीफेंट प्रोफाउंड रिलम लेवल वन पे आ जाता है। नीफेंट प्रोफाउंड रिलम लेवल की पीक पे युनची तब जाता है जब ना युनची ना फोनिफ गॉड की ब्लड लाइन लेता है और उसके जो ब्लड के तीन कतरे उसको भी अब्जॉर्ब करता है। उसकी इनहेरिटेंस लेने के बाद ना जो युनची का जो लेवल होता है वो नीफेंट प्रोफाउंड रिलम लेवल टेन की पीक पे चला जाता है। इसके बाद आता है ट्रू प्रोफाउंड रिलम लेवल और इस लेवल पे युनची तब आता है जब युनची पहली बार the great way of Buddha को ट्रेन करता है और इसी वजह से युनची का जो लेवल होता है वो ना ट्रू प्रोफाउंड रिलम लेवल पे आ जाता है। इसके लेवल थ्री पे युनची तब जाता है जब ना युनची ना ड्रैगन स्केल पिल खाता है, उसकी वजह से जो युनची का जो लेवल होता है वो ना इसके लेवल थ्री पे चला जाता है ट्रू प्रोफाउंड रिलम लेवल के। और ट्रू प्रोफाउंड रिलम लेवल टेन पे युनची तब जाता है जब ना युनची ड्रैगन गॉड की इनहेरिटेंस लेता है और उसके ब्लड के कतरे एब्जॉर्ब करता है। इस लेवल के बाद आता है स्पिरिट प्रोफाउंड रिलम लेवल और इस लेवल पे युनची पहली बार तब आता है जब ना युनची को ना हीरोटिक गॉड का वाटर फीड मिलता है, जिसको वर्क करने के बाद जो युनची होता है वो ना आइस की पावर को भी कंट्रोल कर सकता है। और इसी के बाद ना युनची का जो लेवल होगा वो स्पिरिट प्रोफाउंड रिलम लेवल पे आ जाएगा। फिर इसके बाद आता है अर्थ प्रोफाउंड रिलम लेवल और इस लेवल पे युनची पहली बार तब आता है जब ना युनची अपने दादे के साथ मिलकर ट्रेनिंग करता है और वो बहुत ही ज़्यादा लंबे अरसे के लिए ट्रेनिंग करता है, जिस वजह से जो युनची का जो लेवल होता है वो अर्थ प्रोफाउंड रिलम लेवल पे आ जाता है। अर्थ प्रोफाउंड रिलम लेवल सेवन के ऊपर युनची का लेवल तब जाता है जब ना युनची ना ड्रैगन गॉड का मैरो ले लेता है और ड्रैगन गॉड की जो स्पिरिट होती है उसको भी अब्जॉर्ब कर लेता है। फिर इसके बाद आता है स्काई प्रोफाउंड रिलम लेवल और इस लेवल पे युनची तब आता है जब ना युनची ना एक स्पिरिट स्टॉर्म के अंदर फंस जाता है, जिसके बाद ना जो युनची होता है उसको वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है। इतनी मुश्किल होती है कि युनची की जो बॉडी होती है वो स्काई प्रोफाउंड रिलम लेवल के ऊपर ब्रेक थ्रू कर जाती है सीधा। स्काई प्रोफाउंड रिलम लेवल की टेन के ऊपर युनची तब जाता है जब ना युनची ना ग्रेट वे ऑफ बुद्धा की ना चौथी फॉर्म को एक्टिवेट कर लेता है, जिस वजह से युनची का जो लेवल होगा वो स्काई प्रोफाउंड रिलम लेवल टेन की पीक पर चला जाएगा। इसके बाद युनची जिस लेवल पे जाएगा उस लेवल का नाम है एम्परर प्रोफाउंड रिलम लेवल थ्री। इसके लेवल थ्री पे युनची इस वजह से आ जाता है क्योंकि युनची जो होता है वो ना हुआ काई के साथ ना कांड वाली कल्टीवेशन करता है, मेरा मतलब ड्यूल कल्टीवेशन। अगर आप लोग हुआ काई को नहीं जानते ना तो ना ये डीमन एम्प्रेस भी है डीमन रिलम की और ये युनची की तीसरी बीवी होती है। इसका जो बिहेवियर होता है वो बहुत ही ज़्यादा कोल्ड होता है। अगर आप इस पर भी एक वीडियो चाहते हैं तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। एम्परर प्रोफाउंड रिलम लेवल सिक्स पर युनची तब जाता है जब ना युनची ना क्रो गॉड की इनहेरिटेंस ले लेता है और इसके साथ ना युनची को ना हीरोटिक गॉड का लाइटनिंग फीड भी मिल जाता है, जिस वजह से युनची का जो लेवल होता है वो सीधा एम्परर प्रोफाउंड रिलम लेवल सिक्स पे चला जाता है। एम्परर प्रोफाउंड रिलम लेवल सिक्स के बाद ना जो युनची होता है वो ना फैंग वुनेर के साथ ना कांड वाली कल्टीवेशन करता है, मेरा मतलब ड्यूल कल्टीवेशन। तो उस वजह से युनची का जो लेवल होता है वो सीधा टायरेंट प्रोफाउंड रिलम लेवल सिक्स के ऊपर चला जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा लंबा जंप मार देता है।
ऐसा कोई भी नहीं कर सकता आम इंसान। Tyrant profound realm level six से जंप मारने के बाद ना जो युनची होता है वो इसके ऊपर से भी एक और जंप मारता है और direct fowling profound realm level one पे चला जाता है। और इस लेवल पे युनची तब आएगा जब युनची को ना हीरोटिक गॉड का ना फ़ीड ऑफ़ डार्कनेस मिल जाएगा और ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल फ़ीड है हीरोटिक गॉड का। Fowling profound realm level five पे युनची तब जाएगा जब युनची एक दफ़ा फिर फिर ना फैंग फुनेर के साथ ना वो कांड वाली कल्टीवेशन करेगा पकड़ के। दोस्तों, इसके बाद फिर डिवाइन लेवल आने लग जाते हैं और ये जो डिवाइन लेवल है ना, ये गॉड रिलम के अंदर जाने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कम से कम गॉड रिलम के अंदर जाने के लिए आपका डिवाइन लेवल होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वरना आप गॉड रिलम के अंदर नहीं जा सकते। लेकिन युनची वाहिद बंदा जो ना डिवाइन लेवल के बगैर ही गॉड रिलम के अंदर चला जाता है और ये मुँह बिंगयून की वजह से जाता है। और ये जो मुँह बिंगयून है, ये भी फ्यूचर में जाके युनची की वाइफ बनेगी। युनची डिवाइन ओरिजिन लेवल पर पहली बार तब आता है जब ना युनची स्नोफोंग रीलम के अंदर जाता है। उसके अंदर नीदर फ्रोफ नाम की एक लेक होती है, जिसके अंदर युनची कल्टीवेशन करता है। जिस वजह से युनची का जो लेवल होता है वो ना डिवाइन रीलम लेवल पे चला जाता है। और इस लेवल में जो पहला लेवल आता है उसको ना हम ना डिवाइन ओरिजिन लेवल कहते हैं। अगर आप लोग स्नोफोंग रीलम के बारे में नहीं जानते तो इसको आप एक तरीके से ऐसे समझ लें जैसे नीचे फ्रोजन क्लाउड इमोर्टल पैलेस है ना, वैसे ही गोल्ड रीलम के अंदर भी एक स्नोफोंग रीलम नाम का एक क्लैन है। इस लेवल के बाद आता है डिवाइन स्पिरिट रिलम लेवल और इस लेवल पे युनची पहली बार तब आता है जब युनची अपनी टीचर मूव वानिन के साथ पकड़ के कांड कर देता है। मेरा मतलब ड्यूल कल्टीवेशन कर लेता है। अगर आप लोग मूव वानिन के बारे में नहीं जानते ना तो मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी ना मैं थोड़ा बहुत ना मूव वानिन के बारे में आपको बता ही देता हूँ। मूव वानिन जो है ना, ये ना बहुत ही ज़्यादा कोल्ड बिहेवियर की है। ये बिल्कुल ना व्याकिन्यू की तरह है और ये किसी भी मर्द को अपने करीब नहीं आने देती और इसको मर्दों से बहुत ही ज़्यादा नफरत होती है। लेकिन ये युनची के साथ कांड भी खुद पकड़ के करती है। ये एक तरीके की ना नशा टाइप चीज़ में होती है और ये उसी वक्त ना युनची के साथ कांड कर देती है और युनची भी इसको करने देता है, क्योंकि अगर युनची इसको ना करने देता ना तो ये खुद मर जाती लड़की, और ये युनची की उस वक्त टीचर होती है। और यही बात ना हमारा शरीफ युनची भी बोलता है और वो कहते हैं कि मैं किसी सूरत में भी अपनी टीचर को मरने नहीं दूंगा। इसलिए यही बात मैं आप लोगों को भी कहूँगा, आप बेचारे युनची की ना शरीफ नियत के ऊपर शक ना करो। डिवाइन स्पिरिट रिलम लेवल की थ्री की पीक पर युनची तब जाता है जब एक दफ़ा फिर फिर जो युनची होता है उसके अपनी टीचर के साथ ही कांड वाली कल्टीवेशन हो जाती है। लेकिन इस बार युनची को वाकई में नहीं पता होता और वो बेहोश होता है, उसकी टीचर खुद ही कांड करके चली जाती है उसके साथ। इसके बाद आता है डिवाइन टर्बुलेशन रिलम लेवल और इस लेवल पे युनची तब आता है जब ना युनची ना आई फोनिफ की ब्लड लाइन लेता है। फिर इसके बाद आता है डिवाइन टर्बुलेशन रिलम लेवल एट और इस लेवल पे भी युनची तब भी आता है जब अपनी टीचर के साथ पकड़े कांड कर देता है। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि युनची की जो टीचर और युनची बार बार आपस में ऐसे कांड क्यों करते फिर रहे हैं। तो इसकी एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी वजह यह है कि जो युनची है वो ना इस टाइम एक बहुत ही ज़्यादा बड़े कॉम्पिटिशन में हिस्सा लिए खड़ा है। अगर युनची हार गया तो युनची पक्का ही मर जाएगा, क्योंकि युनची की जो टीचर मूव वानी होती है इसको अच्छे से पता होता है युनची कभी भी इस मैच के अंदर हार नहीं मानेगा, चाहे ये मर भी जाए। जिस वजह से ना वो युनची को बेहोश करके उसके साथ ड्यूल कल्टीवेशन कर लेती है, जिस वजह से युनची का जो लेवल होता है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने लग जाता है। और ये जो टीचर है ना युनची की, ये हमेशा युनची को ये दिखाती है कि उसको युनची कोई भी परवाह नहीं है और हमेशा युनची के साथ कोल्ड बिहेवियर रखती है, मगर अंदर ये युनची से बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है जब से उसके साथ पहली बार कांड हुआ है।
इस वजह से ना वो कभी भी किसी सूरत में भी युनची को अपने सामने मरता हुआ नहीं देख सकती। इसके बाद आता है डिवाइन स्पिरिट रिलम लेवल और इस लेवल पे युनची तब आता है पहली बार जब ना युनची ना हेवनली डिवाइन टर्बुलेशन को अपने ऊपर लेता है और पूरे गॉड रिलम के अंदर ये टर्बुलेशन कोई भी नहीं ले पाता। ज़्यादातर जो लोग होते हैं वो एक, दो या ज़्यादा ज़्यादा पाँच ले लेते हैं, लेकिन जो युनची होता है वो पूरी नाइन टर्बुलेशन अपने ऊपर लेता है। जिस वजह से जो युनची होता है उसको ना गॉड चाइल्ड के नाम से लोग जानने लग जाते हैं, क्योंकि गॉड रिलम की पुरानी किताबों में लिखा पड़ा है कि ना अगर कोई बंदा नाइन टर्बुलेशन अपने ऊपर ले लेगा ना तो वो आगे जाकर एक गॉड बनेगा। और यही वजह है कि पूरे के पूरे गॉड रिलम के अंदर युनची की बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट होती है, क्योंकि ये बात तो सबको पता है जिस दिन युनची गॉड बन गया उस दिन पूरा का पूरा गॉड रिलम युनची के पैरों के नीचे आ जाएगा, क्योंकि पूरे के पूरे गॉड रिलम के अंदर कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो गॉड लेवल के ऊपर गया हो अब तक। गॉड्स की फाइट के बाद ना कोई भी बंदा ना अब गॉड रिलम लेवल के ऊपर नहीं जा पा रहा। इस चीज़ को आप लोग ऐसे ले लें जैसे btth के अंदर ना कोई भी डूडी नहीं बन पा रहा, एक तरीके की पावर मिसिंग है गॉड रिलम के अंदर से भी। इसके बाद आता है डिवाइन किंग रिलम लेवल और इस लेवल पे भी युनची पहली बार तब आता है जब ना युनची वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक किस्म वाली कल्टीवेशन करता है, जिसको हम लोग ना कांड वाली कल्टीवेशन भी बोलते हैं अपनी ज़बान में। अगर शीन फ़ी के बारे में आप लोगों को बताऊँ तो ये ना गॉड रिलम की ना तीन सबसे ज़्यादा खूबसूरत लड़कियों में से एक है और इसको ना ड्रैगन एम्प्रेस के नाम से भी गॉड रिलम के अंदर जाना जाता है, लेकिन ये ना ड्रैगन एम्प्रेस की बीवी नहीं है असल में। इसका ड्रैगन एम्प्रेस नाम इस वजह से रखा हुआ ताकि जो दूसरे लोग हैं ना वो इसको तंग ना करे, और इस बारे में अभी तक किसी को भी नहीं पता होता सिवाय युनची के, और किसी को भी नहीं पता होता। और ये युनची को तब पता चलता है जब शीन भी उसके साथ कांड कर लेती है, फिर उसको खुद बताती है। और ये जो शीन फी होती है युनची को खुद अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है और ये ना पूरे युनची के साथ एक साल तक काउंट करती रहती है। इसके बाद जो लेवल आता है उसका नाम है डिवाइन फोवरिंग रिलम लेवल और इस लेवल के ऊपर युनची पहली बार तब आता है जब ना युनची ने डेविल क्रिस्टल को अब्जॉर्ब करता है। इसके बाद ना युनची ना डिवाइन फोवरिंग रिलम लेवल टेन की पीक के ऊपर तब जाता है जब ना युनची ना इथर्नल हेवन रिलम के अंदर ना कल्टीवेशन करता है और वहाँ पर ना वक्त बहुत ही ज़्यादा स्लो चलता है। युनची ना बाहर के वक्त के ना हिसाब से ना सिर्फ ग्यारह दिन के लिए अंदर जाता है, मगर अंदर तीन साल हो जाते हैं। जब युनची ना इस लेवल के ऊपर आ जाता है ना तो पूरे के पूरे प्राइमर क्योफ के अंदर ना युनची के जितना ताकतवर कोई भी नहीं होता। यहाँ तक कि जो ड्रैगन एम्परर होता है ना वो ना डिवाइन मास्टर रिलम लेवल की पीक के ऊपर होता है और उससे ज़्यादा ताकतवर पूरे के पूरे प्राइमर क्योफ में कोई भी नहीं होता। लेकिन युनची ना उसको बगैर पावर इस्तेमाल किए ही मार देता है पकड़ के। तो आप लोग खुद अंदाज़ा लगा लो युनची की पावर किस हद तक बढ़ गई है। और अभी ना युनची सिर्फ डिवाइन फोरिंग रिलम लेवल के ऊपर है, डिवाइन मास्टर रिलम लेवल के ऊपर तो आया ही नहीं है जो ड्रैगन एम्परर इस लेवल की पीक पर था। लेकिन युनची ना कई सालों तक ना डिवाइन फोरिंग रिलम लेवल टेन की पीक के ऊपर नहीं जा पा रहा होता, क्योंकि जो खुद इवल गॉड था ना उसने इस लेवल के ऊपर फील लगा दी थी, यानी इससे ऊपर युनची कभी भी लेवल अपना अपग्रेड ना कर पाए, क्योंकि अब पूरे प्राइमर क्योफ के अंदर ना अब युनची से ज़्यादा ताकतवर कोई भी नहीं है। अब इस वजह से जो युनची होता है वो डिवाइन मास्टर रिलम लेवल के ऊपर नहीं जा पा रहा होता। और फिर जो युनची होता है वो डिवाइन मास्टर रिलम लेवल के ऊपर पहली बार तब जाता है जब ना युनची को ना हिरोटी गॉड का आखिरी फीड मिल जाता है, जो फीड ऑफ अर्थ होता है। जिस वजह से युनची की जो फील होती है वो उसी वक्त टूट जाती है और युनची जो होता है वो डिवाइन मास्टर रिलम लेवल के ऊपर आ जाता है। डिवाइन मास्टर रिलम लेवल के ऊपर आने के बाद ना जो युनची होता है वो ना हाफ गॉड लेवल के वॉरियर को आराम से पकड़ के मार सकता है।
इसके बाद ना युनची ना डिवाइन मास्टर रीलम लेवल थ्री के ऊपर जाता है और यहीं पर ना जो novel है अभी स्टॉप हुआ पड़ा, अभी तक आगे नहीं बढ़ा, अभी कंटिन्यू है। और अभी जो आर्थर है उसने आगे का novel नहीं लिखा। और आप में से बहुत से लोग कह रहे थे यार इसका जो नेक्स्ट चैप्टर है वो कब आएगा, यार मैं भी कुछ नहीं बता सकता, आर्थर अपनी मर्जी का मालिक है। मेरे ख्याल में अगले दो या तीन महीने तक आ ही जाने चाहिए। तो दोस्तों अब तक ना मैंने युनची के जितने भी जो पावर लेवल है ना उन सब के बारे में आप लोगों को बता दिया है। अभी तो novel कंटिन्यू है, मुझे लगता है अभी आधे का आधा शायद novel पड़ा ही है। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे ना तो जल्द से जल्द वीडियो पे एक लाइक ठोक दो। अगली वीडियो अगर आप जिस पे देखना चाहते हो तो आप उस पर भी कमेंट करो, जिस वीडियो पे ज़्यादा कमेंट होंगे मैं उसी को ही बना लूँगा फिर। और हाँ, अगर आप लोग अगेन ऑफ द गॉड की एक्सप्लेनेशन शुरू से सुनना चाहते हो ना तो उसको ही मैं अपने थर्ड चैनल पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यकीन मानो बहुत ही ज़्यादा कमाल का मांगा है इसका। तो इसका जो मांगा है ना वो donghua से भी ज़्यादा novel से मिलता है, इसलिए अगर आप लोग उसकी एक्सप्लेनेशन शुरू से सुनना चाहते हो ना तो उसको मैं अपने थर्ड चैनल पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मैं मिलता हूँ आपसे एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना।